Hello everyone, welcome to Selenium framework tutorial. इस बारी हम डिस्कस करेंगे कैसे हम selenium frameworks से यूज़ करके काफ़ी अलग तरीके की फ्रेमवर्क अप्रोचेस को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लीनियर स्क्रिप्टिंग के बारे में बात करेंगे। तो let's say हम यहाँ पर पैकेजेस बना लेते हैं। यहाँ पर हम बनाते हैं लीनियर स्क्रिप्टिंग के लिए एक पैकेज। सॉरी, क्लास क्लिक हो गया गलती से। इसमें पैकेज करेंगे। तो मैं तब तक पैकेज बनाता हूँ, तब तक बना दूँ, बता दूँ आपको कि लीनियर स्क्रिप्टिंग आज तक जो हम करते आ रहे थे वो वही है। जस्ट एक हाई लेवल ओवरव्यू देने के लिए मैं आपको फिर से बता देता हूँ, बट इसमें बिल्कुल वैसे का वैसा ही कंसेप्ट है जैसे अभी तक हम कर रहे थे, इसमें कुछ नया नहीं है। और अगर आपको एक छोटा सा पीस ऑफ कोड लिखना है जिसके अंदर आपको ऐसा लगता है कि आप इस कोड से बस छोटा सा एक एक्शन परफॉर्म कराना है और उसके बाद उसकी रीयूजेबिलिटी इतनी नहीं है, आपकी प्रोग्रामिंग स्किल्स आपके या रिसोर्सेज की प्रोग्रामिंग स्किल्स इतनी नहीं है, और वो एक छोटा सा काम हो के आपको उसकी मे बी यूज पड़े ना पड़े, तो आप ये सब यूज कर सकते हैं। तो एक टेस्ट क्लास बनाई, इसको हम रीनेम कर देते हैं क्योंकि क्लास का नेम हमेशा कैपिटल से स्टार्ट होना चाहिए। तो हमने इसको रीनेम कर दिया। अब इसके बाद इसमें हम एक मेन मेथड जो हम पहले कर रहे थे, एक मेन मेथड डिफाइन करना, उसके बाद जो भी हमने एक्शन परफॉर्म कराना है वो हम सीक्वेंस में एक एक के बाद एक लिखते जा रहे थे। लाइक वेब ड्राइवर इंस्टलाइज करना, कोई एक्शन परफॉर्म कराना, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ जो हम कर रहे थे। जैसे हमने इस केस में किया, इस केस में हमने क्या किया, एक सिंपल मेन मेथड के अंदर ड्राइवर इनिशियलाइज किया, एक वैल्यू पे गए जो हमारा यूआरएल है, उसके बाद हमने एक टाइम आउट दिया जस्ट वेट करवाने के लिए और क्लिक करवाया ऑप्शंस को। ऐसे ही हमने बाकी जगह भी यही काम किया है। जैसे कि हम अलर्ट में जाके देख लें, जब हम अलर्ट के लिए कर रहे थे तो हमने सेम काम परफॉर्म किया। तो यही यही जो स्क्रिप्ट है पूरी की पूरी, ये हमारी एक लीनियर स्क्रिप्ट है। तो ये जो लीनियर स्क्रिप्ट है, आप इस पे ये देख लीजिए कि इसमें हमने कहीं पर भी अपने ही किसी फ्रेमवर्क से कोई मेथड कॉल नहीं किया। हमारा जो डेटा है, जैसे हमारे यूआरएल्स हैं, ये हमारी फाइल्स पाथ हो गई, ये सब हार्ड कोडेड है। और इसके अलावा हमने जो एक्स पाथ और ये दे रखे हैं, उसमें हम कहीं पर भी पेज ऑब्जेक्ट मॉडल भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये लीनियर स्क्रिप्ट है। यहाँ पर आप मेन मेथड यूज़ कर रहे हैं, अगर आप इवन टेस्ट एनजी या कुछ और यूज़ कर रहे हैं ट्रिगर करने के लिए तो भी सिमिलर अप्रोच ही है आपके लिए ये। तो ये हमने देखा कि कैसे हम लीनियर स्क्रिप्ट्स बना सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सिंपल अप्रोच है, बट अगेन वही डिसएडवांटेजेस, डेटा हार्ड कोडेड है और कहीं पर भी रीयूजेबिलिटी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल इस क्लास और इस क्लास और इस क्लास के लिए मैंने सेम चीज, सेम पीस ऑफ कोड जो ये है, बार बार यही यूज किया है। और यहाँ पर फिर हम अगर ये बात करें, क्लिक करने का मेथड भी बार बार यही किया है, बट ये जो डेटा है, जो हमारा एक्स पाथ है या आईडी है या जो भी सेलेक्टर है, वो हम चेंज कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोई रीयूजेबिलिटी नहीं है। तो ये हमने डिस्कस किया लीनियर स्क्रिप्टिंग के बारे में। आगे हम देखेंगे कि कैसे मॉड्यूल हम यूज कर सकते हैं, मॉड्यूलर अप्रोच यूज कर सकते हैं। तो अगर हम मॉड्यूल्स के बेसिस पे बात करें, जो मॉड्यूलर अप्रोच यूज करते थे पहले, ये बहुत कम यूज होती है लीनियर या मॉड्यूलर। लीनियर फिर भी ज़्यादा यूज होती है क्योंकि आप लीनियर स्क्रिप्टिंग छोटे छोटे कामों के लिए बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, लेकिन मॉड्यूलर अप्रोच के लिए आपको सेम स्क्रिप्ट्स लिखनी है, बट इनको बस मॉड्यूल्स में डिवाइड करना है। फॉर एग्जाम्पल जो ये कोड है, मान लीजिए ये लाइक पाँच दस लाइन का नहीं, करीब दो हज़ार छः हज़ार लाइन का कोड है। उस केसेस में क्या होगा कि मान लो कि आपकी ये जो टेस्ट स्क्रिप्ट है ये अलग मॉड्यूल में डिवाइड हो जाएगी। लेट्स से मॉड्यूल वन में हो गई। लेट्स से मैं इसे public static void module one इसमें डिफाइन डिवाइड कर देता हूँ। इसके बाद हम इसे एक बारी स्टेटिक ब्लॉक में रख देते हैं। जस्ट कि ये स्टेटिक है तो बस मैं इसको स्टेटिक ब्लॉक यूज कर रहा हूँ। आपका कंस्ट्रक्टर भी आप यूज कर सकते हो। ये मेन हटा देते हैं, इसको यहाँ पर लिखते हैं। या आप इसको इसको यहाँ पर इनिशियलाइज करके आप आगे डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स भी बना सकते हैं।
तो अगर आपने ये मॉड्यूल वन बनाया और ये स्टेटिक ब्लॉक है और ये मान लीजिए आपका ये मॉड्यूल टू है, ऐसे मॉड्यूल थ्री, मॉड्यूल फोर आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर जब आप एक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं, driver dot find element, let's say मैं यहाँ से कोड कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपने क्या किया, टेस्ट स्क्रिप्ट्स को मॉड्यूल में डिफाइन डिवाइड कर दिया और यहाँ पर आप सिंपल मॉड्यूल वन को कॉल कर लेंगे या मॉड्यूल टू को कॉल कर लेंगे। तो ऐसा आपका पूरा एक्शन परफॉर्म हो जाएगा। तो इन सब के अलावा जब ये सब कुछ एक्शन परफॉर्म हो रहे हैं तो आप मॉड्यूल्स में कर रहे हैं, क्योंकि वो लाइन ऑफ कोड जो है आपके इतने ज़्यादा हो गए हैं कि आप वो सिंगल टेस्ट स्क्रिप्ट्स में नहीं रख पा रहे हैं। आप तभी ये यूज़ कीजिए जब आपका लाइन ऑफ कोड बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप लीनियर 10-20 लाइन के लिए मॉड्यूल्स बनाएंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपका वो अपने आप में ही मॉड्यूल है। तो वो लीनियर स्क्रिप्टिंग उसके लिए बेस्ट है। जैसा मैंने पहले कहा कि छोटे कामों के लिए जो आपने चंक ऑफ कोड लिख रखा है, जो आपने कुछ एक्शन परफॉर्म करने के लिए कोड लिख रखा है, उसके लिए आप लीनियर स्क्रिप्ट्स का यूज़ करेंगे। लेकिन मॉड्यूल्स तब बनते हैं जब आपका लाइन ऑफ कोड बहुत ज़्यादा है और आपके उसको डिवाइड डिवाइड कर दिया मॉड्यूल्स में और उसके बाद आप टेस्ट स्क्रिप्ट्स को डिवाइड करने के बाद कॉल कर रहे हैं। तो अगर आपका ये काम हो गया तो आप देखेंगे यहाँ पर सेम सेम प्रॉब्लम है कि मेरा जो डेटा है वो अगेन हार्ड कोडेड है। यहाँ पर जो मेरा टेस्ट डेटा, अगर मान लो कि आपका Testing कर रहे हैं आप, आपकी Testing में आपका जो सिनेरियोज है वो टेस्ट डेटा के बेसिस पे बन रहे हैं, तो लीनियर या मॉड्यूलर फ्रेमवर्क आप उसको यूज नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर जो ये अप्रोच है टेस्ट डेटा हार्ड कोडेड रखने के लिए, ये तब तक आपकी सही है जब आपका टेस्ट डेटा कांस्टेंट रहेगा। अगर वो टेस्ट डेटा आपका चेंज हो रहा है, जो कि आज के टाइम पे बहुत ही कॉमन चीज़ है कि आपका टेस्ट डेटा चेंज होता ही होता है, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको कोई और नई अप्रोच यूज़ करनी पड़ेगी जो डेटा ड्रिवन, कीवर्ड ड्रिवन या हाइब्रिड frameworks, इन सब के साथ आपको मिलती है। तो आपको वो चीज़ें यूज़ करके आपका टेस्ट डेटा है वो कांस्टेंट नहीं है, वो वेरी कर रहा है, तो उसके ओवरकम करने के लिए आपको ये चीज़ें यूज़ करनी ही पड़ेंगी। तो आगे हम देखेंगे कि कैसे हम डेटा ड्रिवन फ्रेमवर्क को यूज़ करते हैं और कैसे हम आगे बाकी ये frameworks को यूज़ करते हैं, कैसे हम उनको मॉड्यूल्स में बनाते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.